संभल के चंदोसी नगर में स्थित डॉक्टर भीमरा अंबेड का जूनियर है स्कूल में छे दिविस्ये ट्रेनिंग कारिकरम कर अभिवार को समापन हो गया जिसमें चंदोसी नगर पालिका के अधिशासी अधिकारी राजकुमार और सहायक महाप्रवन्धक राजी इंद्र सिंग वर्मा बतोर मुक्यति थी मौजूद रहे समापन कारिकरम में पूरी ट्रेनिंग करने वाले अभिवर्थियों को सर्टिफिकेट और सिलाई मशीन दी जाएगी दरसल उत्तरप्रदेश सरकार द्वारा संच्रालित जन कल्यानकारी योचनाओं में विश्यकरमा श्रम सम्मान योचना के तहत 6 दीवसी उदमिता कौशल विकास प्रसिक्षित कारिकरम उद्दियोग एवं उद्दिम प्रोत साहन निदेशालाय कानपूर और उदमिता विकास संस्थान लखनों की तरब से संच्रालित कराये गया जिसमें कारिकरम के समापन और छठे दिन अभिहर्थियों को सूट, सलवार, पेंट और लेडीज, कपड़ों के अलावा तमाम डिजाइनों के बारे में सिखाए गया जिसमें 200 अभिहर्थियों को अलग-अलग बैचों में ट्रेनरों ने ट्रेनिंग दी साथ ही मोबाइल एप के जरिये ट्रेनिंग से जुड़े सुबह दस से शाम चार बिल तक वीडियो दिखाए गया इस दोरान जिलाओ द्योप रोध साहन केंद्र के सहायक उपायुक्त मनीश पाठक और शुभम कुमार ने सभी बेंचुकाने रिक्षवड किया इस दोरान सहायक उपायुक्त और डॉक्टर टीयस पाल ने खाने की गुडवत्ता को परखा वहीं ट्रेनिंग ले रहे अभियर्थियों को आत्म निर्भर बनाने के लिए जागरुक किया सहायक महाप्रबंदक राजेंद्र सिंग वर्मा ने बताया कि ट्रेनिंग पूरी करने वाले अभियर्थियों को सर्टिफिकेट और सिलाई मशीन दी जाएगी जिससे वह कपड़ों की सिलाई करके अपने परिवार की आजीविका में सहभागिता कर सकेंगी साथी सिलाई सेंटर चला कर लगू दियोग भी चला सकती हैं जिसके लिए सरकार ने बैंकों से मुद्रा लोन की सुविधा दे रखी है जिसमें अभी हर्थियों को नियूनितम दर पर व्यास दिया जाता है जो खान गवाना इनका डो प्यूनिक की वरिष्टा है जो संचालत है वो इनके द्वारा जो है काप अच्छी चलाई गई अपर ओर शे दिन वे जो लग आनिका अ कया जा रेंक च्छी दिनक के दौराने इनको जो पी सिखाया गया इंसमने पूछो भी गया जो इनके द्व और इसके बाद आज समापन भी है, समापन के बाद इनको जो है टैनिंग के साटिवूट दिया जागा, टैनिंग के साटिवूट के बाद इनका जो टूल्स होता है, टूल्स में मसीन है, मसीन भी इनको परदान कर दी जाएगी, इसके बाद जो है इनका जो आने जाने का खर् तो बता लेंगा है